हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल साइंस का लेक्चर वीडियो लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट का, जो हमने चैप्टर की ऑलरेडी शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है chapter number five India and other countries. तो आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर फाइव आपके लिए लेकर आ चुके हैं। दोस्तों आज का जो लेक्चर है इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होने वाला है और इसमें हम पूरा का पूरा चैप्टर जो है कंप्लीट कर देंगे। गिने चुने टॉपिक्स बचे हुए हैं इस चैप्टर के अंदर बात किया जाए तो वो हम लोग आज देखने वाले हैं। तो आप लोग पहले इसके पहले के जो लेक्चर्स वीडियो अपलोड किए हैं वो आप जाके देख सकते हो, बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया है। साथ ही में आपके जो बाकी सब्जेक्ट है साइंस, मैथ्स, हिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट, ठीक है ना, पॉलिटिकल साइंस तो चल ही रहा है हमारा, और ज्योग्राफी जैसे सब्जेक्ट ऑलमोस्ट पूरा कवर हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है। खासकर साइंस एंड मैथ्स तो पूरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट है, ठीक है। तो फटाफट से कंप्लीट कर लो और आप लोग का जैसे एसएसटी भी कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम लोग वापस से आपके साइंस का और मैथ जैसे सब्जेक्ट का वन शॉट वीडियोस भी डालना शुरू करेंगे रिवीजन के तौर पे, तो आप लोग इंतजार कर लेना। लेकिन उसके पहले आप लोग का सबसे पहले हम जो सिलेबस है एसएसटी का जो बचा कुचा है वो कंप्लीट कर दें और उसके बाद आपको हम बहुत सारी चीजें और देने वाले हैं। तो आप लोग बस बने रहना, देख देर मत करना दोस्तों, क्योंकि साइंस और मैथ्स पहले देख लो, रेगुलर lecture videos देख लो, आपको कंसेप्ट पता रहेगा तभी तो रिवीजन देख के फायदा है ना। बहुत सारे लोग कॉमेंट कर रहे, देखा मैं कि टेंथ का आपने स्टार्ट कर दिया सर वन शॉट वीडियो, क्योंकि टेंथ का बोर्ड एग्जामिनेशन है दोस्तों, आपका बोर्ड नहीं है, आपको आराम से पढ़ाई करना है, कोई घाई नहीं है आपको। टेंथ वाले को घाई है, एक डेढ़ महीने दो महीने के बाद एग्जाम है उनका, तो उनका सबसे पहला प्रायोरिटी बनता है, हक बनता है कि नहीं। तो आप लोग प्लीज समझ के लो, हम लोग सब जिम्मेदारी के साथ काम कर रहे हैं और हर एक चीज आपको प्रोवाइड करेंगे। तो आप लोग बस बने रहना, आपके लिए भी आएगा वन शॉट, लेकिन टाइम लगेगा क्योंकि हम पहले टेंथ का कंप्लीट कराएंगे, आपका सिलेबस पहले कंप्लीट कराएंगे, सिलेबस होने के बाद ही रिवीजन लेक्चर्स वीडियो स्टार्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक की, जो कि हमारा लेक्चर नंबर फाइव है। लेकिन एक चीज बोलना चाहूंगा कि अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा, कुछ मुझसे बात करना चाहते हो, पर्सनल क्वेश्चन पूछना चाहते हो, तो प्लीज मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। शुरुआत कर लेते हैं, क्या है यहाँ पे India and other countries. देखो बहुत सारे कंट्रीज के बारे में हमने ऑलरेडी इस चैप्टर के अंदर डिस्कस किया, जिसमें हमने पाकिस्तान के बारे में देखा, चाइना के बारे में देखा, फिर हमने इंडोनेशिया जैसे कंट्री, इंडोनेशिया का तो हम लोग अभी तक कंट्री नहीं देखा, लेकिन मालदीव्स का हमने देखा था, भूटान, बांग्लादेश जैसे, नेपाल जैसे कंट्रीज के बारे में ऑलरेडी डिस्कस किया। फिर अमेरिका के साथ कैसे संबंध है हमारे, रशिया के साथ कैसा संबंध है, यूरोपियन कंट्रीज के साथ कैसा संबंध है, ये सभी चीज हमने देखा था। और आज हम देखने वाले हैं सबसे पहले कि हमारा इंडिया का अफ्रीका के साथ कैसा संबंध है, ठीक है। तो इंडिया एंड अफ्रीकन कंट्रीज, ठीक है। आप जानते हैं दोस्तों अफ्रीका एक बहुत बड़ा कंटिनेंट है। अगर हम बात करें, आप जानते हो कि लगभग हमारे, हम जहां पे हैं उसके आप वेस्ट की तरफ देखोगे, ठीक है ना, थोड़ा वेस्ट की तरफ देखोगे तो दुबई वगैरह आता है, उसके और थोड़ा वेस्ट देखोगे तो अफ्रीका का पूरा एक कॉन्टिनेंट है। और वो अफ्रीका के कॉन्टिनेंट के अंदर बहुत सारी कंट्रीज है, जिसमें नाइजीरिया है, साउथ अफ्रीका है, ठीक है ना, ऐसे बहुत सारी कंट्रीज आपको देखने मिल जाएंगी, बड़ी बड़ी कंट्री, अच्छी अच्छी कंट्रीज आपको देखने मिल जाएंगी। तो उसके साथ हमारे इंडिया का संबंध कैसा है, तो अगर नॉर्मली बात करें कि हमारा इंडिया और अफ्रीका के जो रिलेशन है पहले से काफ़ी ज़्यादा मजबूत थे और India जैसे एक तरीके से एमर्जिंग नेशन था, मतलब ज़्यादा पहले से एस्टाब्लिश नहीं था, डेवलप्ड कंट्री नहीं था, डेवलपिंग कंट्री था। उसी प्रकार अफ्रीकन कॉन्टिनेंट्स के जितने भी कंट्रीज़ हैं वो भी एक डेवलपिंग कंट्रीज़ है, ठीक है। उसमें से ऐसे कोई भी देश नहीं अगर नॉर्मल तौर पे बात किया जाए जो पहले से ही बहुत ज़्यादा रिच है, बहुत ज़्यादा डेवलप है, ऐसे कोई कंट्रीज़ आपको देखने नहीं मिलेंगे, वो भी धीरे धीरे डेवलप होते गए। और बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ हैं जो रैपिडली मतलब एक तरीके से डेवलप कर रहा है, ठीक है ना। जैसे हमारा एक पेस है, हमारा एक स्पीड से हम डेवलप कर रहे हैं। हमारा India अभी लोगों के नज़र में आ रहा है, पूरे वर्ल्ड में आप कहीं ना कहीं जाओगे तो India का नाम काफ़ी अच्छा फेमस हो रहा है, लोग डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं India में। उसी प्रकार बहुत सारे अफ्रीकन कंट्रीज ऐसी है, वहाँ पे भी डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा तेजी तरीके से हो रहा है। और अफ्रीकन जो यूथ है, जो अफ्रीका के जो यंग जनरेशन है, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और आगे जाके बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट ला रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे India ने अफ्रीका के साथ बहुत सारे ऐसे इकोनॉमिक रिलेशनशिप निभाए हैं। जैसा कि आप जानते हो कि एक टाइम था कि अफ्रीकन बहुत सारे ऐसे कंट्रीज हैं जो बहुत पिछड़े हुए थे, बहुत ज़्यादा गरीब थे, तो India ने फाइनेंशियल हेल्प, इकोनॉमिकल हेल्प बहुत ज़्यादा किया है ऐसी कुछ कंट्रीज़ का, ताकि एक तरीके से अच्छा रिलेशनशिप मेंटेन रहे, ठीक है। तो उन कंट्रीज़ के साथ हमारा India का काफ़ी अच्छा रिलेशन है और खासकर अफ्रीका के साथ हम India आपस में मिलकर बहुत सारे मुद्दे के ऊपर बात करते हैं, जैसे कि एग्रीकल्चर का एक मुद्दा हो जाता है, उसमें इकोनॉमी तो है ही, लेकिन एग्रीकल्चर का भी मुद्दा हो जाता है। साथ ही में कुछ इंडियंस जो होते हैं या फिर बाहर कंट्रीज़ के लोग होते हैं जो टूरिज्म पसंद करते हैं, अफ्रीका में जाना, अफ्रीकन कंट्रीज़ में घूमना पसंद करते हैं, तो टूरिज्म के ऊपर भी फैसला होता है। साथ ही में कुछ ऐसे टेररिज्म एक्टिविटीज़ को कैसे रोका जाए, इन्वायरमेंटल इश्यूज के बारे में, इस प्रकार के कई सारे मुद्दे के ऊपर हमारा एक रिलेशनशिप उनके साथ, अफ्रीकन कंट्रीज़ के साथ बहुत अच्छी तरीके से बना हुआ है। एंड साथ ही में जितने भी एनर्जी रिच कंट्रीज होती हैं, अगर हम बात करें जैसे कि एग्जांपल के तौर पे इजिप्ट हो गया, नाइजीरिया हो गया, ठीक है ना, सूडान हो गया, एंगोला हो गया, इसके साथ भी हमारा रिलेशनशिप अच्छा है कि ताकि एनर्जी वाले जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो हमारे साथ एक्सचेंज कर सके, वो लोग हमारे साथ बांट सके और कई सारी चीज़ें जो है हम भी उनसे ले सके। और India बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाता है अपना, ताकि हम जो है अफ्रीकन कंट्रीज़ के साथ हमारा जो ट्रेड है वो बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन कर सके। व्यापार, आप कुछ दो हम कुछ देंगे, ठीक है ना, आप कुछ बेचो हमको, हम आपको कुछ बेचेंगे, दोनों तरफ से ही एक अच्छा रिलेशनशिप मेंटेन रहेगा। तो ट्रेड बहुत अच्छा होता है। और नॉर्मली आपको पता ही है कि हमेशा एक सम्मेलन होता रहता है बहुत सारे कंट्रीज़ के बीच में, तो India और अफ्रीका का भी ऐसे बहुत सारा सम्मेलन है। एक समिट कॉन्फ्रेंस हुआ था नॉर्मली India और अफ्रीका के बीच में, जो कि 2015 को हुआ था, ठीक है, 2015 को समिट कॉन्फ्रेंस, ठीक है, समिट कॉन्फ्रेंस बोल सकते हो आप। तो एक कॉन्फ्रेंस हुआ था ताकि ये दोनों के कंट्रीज़ के बीच में बहुत सारे एग्रीमेंट्स पे साइन हो, बहुत सारे चीज़ों के ऊपर बातचीत हो, फैसला हो, इस प्रकार की एक मीटिंग कंडक्ट हुई थी 2015 में। एंड इसमें जितने भी कंट्रीज है, अफ्रीका की अगर हम बात करें कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट बहुत बड़ा कॉन्टिनेंट है और इसके अंदर कई सारे कंट्रीज है, तो टोटल अगर बात करें 54 कंट्रीज है अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर, 54 कंट्रीज है। और उसी जो मीटिंग हुआ था 2015 का, जो समिट कॉन्फ्रेंस हुआ था, इसमें लगभग 54 अफ्रीकन कंट्रीज जो है नॉर्मली इन्होंने एक तरीके से पार्टिसिपेट किया था और अटेंड किया था और अपनी जो भी रिलेशनशिप है वो मेंटेन करने की कोशिश की थी India के साथ। और एक कॉन्फ्रेंस जो है, एक डिस्कशन वहाँ पे हुआ था और उसमें बहुत सारे ग्लोबल इश्यूज जो होते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर टेररिज्म जैसे, प्राइवेसी जैसे चीज़ें, ठीक है ना। तो इस प्रकार की कई सारी चीज़ें, ठीक है ना, क्लाइमेट चेंज के बारे में, इन्वायरमेंटल खराब हो रहा है, इन्वायरमेंट को कैसे सुधारा जाए, टूरिज्म को कैसे एक्सपांड किया जाए, एग्रीकल्चर रिलेटेड बातें, टेररिज्म, आतंकवाद को किस प्रकार मिलकर रोका जाए, तो ऐसे कई सारी चीज़ें जो है वो इंडिया अफ्रीकन कंट्रीज के साथ डील कर चुका है और इसके ऊपर बातचीत हो चुकी है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक पे जाते हैं, जो कि हमारा अगला टॉपिक है आज का, वो है दोस्तों इंडिया का इंडियन पैसिफिक एरिया, उसके साथ कैसा संबंध है, India and Indo Pacific area. ठीक है, अब हम बात करेंगे इंडिया का इंडो पैसिफिक एरिया के बारे में। तो देखो इंडो पैसिफिक एरिया की अगर हम बात करें, what do mean by Indo Pacific area? Indo Indo मतलब इंडिया होता है, पैसिफिक मतलब क्या होता है आपको पता है, एक पैसिफिक ओशन है। तो समझ लो अगर ये हमारा इंडिया है, ठीक है ना, ये आप जानते हो आप, ठीक है, ठीक है, अभी मेरा डायग्राम तो बहुत खराब है, इस प्रकार का समझ लो इंडिया है, ठीक है। तो इंडिया के आसपास ये पूरा क्या है, इंडियन ओशन है। लेकिन यहाँ से आप देखोगे बे ऑफ बंगाल के बाद ये पूरा जो एरिया है यहाँ पे, ये क्या आपका पूरा इधर से जो कि पूरा गोल घूम के इधर अमेरिका से ज्वाइंट होता है, वो है आपका पैसिफिक ओशन, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं इंडिया का पैसिफिक ओशन के साथ, पैसिफिक एरिया के साथ बहुत अच्छा संबंध है, क्योंकि वहां पे भी बहुत सारी ऐसी कंट्रीज है जो आपको देखने मिलती है, ठीक है। कौन सी कौन सी कंट्रीज आपको देखने मिलती है? आपका ऑस्ट्रेलिया देखने मिलता है आपको, ठीक है, उस प्रकार से न्यूजीलैंड जैसी कंट्रीज आपको देखने मिल जाती है। तो ऐसे बहुत सारी कंट्रीज है उसका हमारे इंडियंस के साथ यानी इंडिया की गवर्नमेंट के साथ बहुत ही अच्छा संबंध है। जैसे कि अगर हम बात करें साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज है, जिसमें से जापान आ जाता है, ऑस्ट्रेलिया आ जाता है, और साउथ ईस्ट एशियन नेशंस जैसे आ जाते हैं, न्यूजीलैंड आ जाता है, तो उनके साथ हमारी कंट्रीज ने बहुत सारी डील्स वगैरह साइन किए हैं। और वो डील्स इस प्रकार साइन किए कि ताकि यार आपको भी कुछ बेनिफिट हो सके, हमको भी कुछ बेनिफिट हो सके। जैसे कि उनके बीच में व्यापार, ट्रेड रिलेशन एस्टाब्लिश करना, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया जैसे कंट्रीज के बीच में बहुत सारे सोशल सिक्योरिटीज के मुद्दे के ऊपर, क्रिमिनल्स को कैसे हम लोग बॉयकॉट करें, क्रिमिनल्स को, क्रिमिनल्स एक्टिविटीज को कैसे रोके, इस प्रकार से कई मुद्दे के ऊपर। फिर टूरिज्म को कैसे अडाप्ट किया जाए, टूरिज्म को कैसे बढ़ावा दिया जाए, आर्ट एंड कल्चर को कैसे बढ़ावा दिया जाए, इस प्रकार की चीज़ों को कंट्रोल किया जाए। और खासकर ऑस्ट्रेलिया की गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है टेररिज्म को लेके एंड स्मगलिंग को रिलेटेड। तो स्मगलिंग रिलेटेड बहुत सारी डील्स जो है वो हमारे इंडिया के साथ हो चुकी है, ताकि सब मिल के आपस में काम करें और एक तरीके से ये जो निगेटिविटी वाली चीज़ें हैं, क्रिमिनल एक्टिविटीज़ है, स्मगलिंग है, ड्रग्स की स्मगलिंग, अलग अलग चीज़ों की स्मगलिंग, वो सब एकदम टोटली बंद करवा दिया जाए, ठीक है ना। और साथ ही में जापान के साथ तो आप जानते हो कि जापान एक बहुत ही टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड देश है, टेक्निकल ओरिएंटेड कंट्री है। तो हमारे इंडिया ने डिफेंस रिलेटेड बहुत सारी चीज़ों को जापान से इंपोर्ट किया एक तरीके से, जापान की हेल्प हमेशा लेते हैं। जैसे कि आप जानते होंगे कि शायद आ, कि जो बुलेट का जो काम है वो जापानी कंपनी को ही दिया हुआ है, ठीक है। हमारे देश में एक बुलेट ट्रेन आने वाला है, ऐसा सुना है हमने, ठीक है। तो हमने ये भी सुना है कि उसका जो काम है वो जापानीज कंपनी को दिया हुआ है। तो इस प्रकार से कई सारी चीज़ें बेसिक फैसिलिटीज़ के ऊपर जो है वो जापान के साथ हमने साइन किया और ऐसे बहुत सारी अलग अलग कंट्रीज़ के साथ बिट के मिलके हमने जैसे नेवल नेवी का कुछ काम हो गया, कोस्ट गार्ड्स का कुछ काम हो गया, इस प्रकार से कई सारी जो डील्स है वो हमारे और दूसरे कंट्रीज़ के बीच में, यानी इंडो पैसिफिक जो कंट्रीज़ है उनके बीच में हुई है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक पे जाते हैं सीधा, जो कि हमारा अगला टॉपिक है इंडिया और साउथ ईस्ट एशिया, यानी कि हमारा साउथ ईस्ट एशिया इंडिया का जो पार्ट है, जैसे मैंने बताया ये हमारा नीचे का इंडिया है, तो ये जो एरिया नीचे का जो पार्ट है ये आपका साउथ का भी पार्ट है और ईस्ट का भी पार्ट है, ठीक है ना। तो ये साउथ ईस्ट जो कंट्रीज होती हैं, ठीक है, कौन कौन सी आ जाती है वो हम लोग बताएंगे। तो पहले हेडिंग डाल देता हूं मैं, India and South East Asia, ठीक है। चलो देखते हैं इसको, इंडिया और साउथ ईस्ट एशिया। आ जाते हैं टॉपिक के ऊपर। अब देखो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज की अगर हम बात करें, ठीक है ना, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज की बात करें तो जैसे कि आप पता है कि सिंगापुर जैसे बड़ी बड़ी अच्छी कंट्रीज़ है, बड़ी तो नहीं है, साइज़ में छोटी है, लेकिन उनका जो रुतबा है वो बहुत बड़ा है। तो सिंगापुर की बात कर ले, मलेशिया की बात कर ले, फिलीपींस की बात कर ले, इंडोनेशिया की बात कर ले, थाईलैंड, म्यांमार जिसको एक टाइम पे बर्मा के नाम से जाना जाता था तो म्यांमार हो गया, वियतनाम हो गया, इस प्रकार से कई सारे कंट्रीज़ है जो हमारे साउथ ईस्ट एशिया के पार्ट हैं और कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छे और डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं। जैसे कि आप इंडोनेशिया और सिंगापुर जैसे कंट्रीज़ की, मलेशिया जैसे कंट्रीज़ की अगर हम बात करते हैं तो इंडिया ने बहुत सारे डील्स इन कंट्रीज़ के साथ किया और खासकर इंडिया ने अपना जो इकोनॉमिक पॉलिसी है वो भी चेंज किया है इन कंट्रीज़ के साथ, ठीक है ना। इकोनॉमिक जो पॉलिसी था, ठीक है, इकोनॉमिक पॉलिसी वो भी इन कंट्रीज़ के लिए चेंज किया हुआ है। जैसे कि उन्होंने ओपन मार्केट्स पॉलिसी जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, तो उन्होंने इस प्रकार की कई सारी पॉलिसी जो है वो अडाप्ट की है। फ्री मार्केट इकोनॉमी, ठीक है, फ्री मार्केट इकोनॉमी, ठीक है, फ्री मार्केट इकोनॉमी इस कंट्रीज़ के साथ, इन बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ उन्होंने अडाप्ट किया हुआ है, जिसमें बहुत ही अच्छा ट्रेड रिलेशन उन्होंने बहुत सारे विभिन्न प्रकार की कंट्रीज़ के साथ बनाया हुआ है, जिसमें ये जो साउथ ईस्ट कंट्रीज़ जो होती हैं इसमें बहुत सारा जो डील होता है ना वो बहुत सारा अच्छी अच्छी तरीके से साइन होता है, ताकि अगर आ, कोई देश में अगर बहुत अच्छी दोस्ती है, यानी कि आप आप हमारा सामान खरीदते हो, हम आपका सामान खरीदते हो, तो डील बहुत ईजिली हो पाता है। तो इस प्रकार के कई सारे डील जो है वो हो जाता है। और ये अपॉर्चुनिटीज़ देखते हुए नॉर्मली उन्होंने, हमारे इंडिया ने भी एक चीज़ नोटिस किया है कि यार ये सब जो कंट्रीज़ है, जो ईस्ट की तरफ जो कंट्रीज़ है वो बहुत ही अच्छी है और बहुत ही अच्छे से डेवलप करती है और जो भी हम डिमांड मांगते हैं, जो भी सप्लाई जो चाहते हैं वो हमें मिल जाता है। इसीलिए एक नाम रखा गया था लुक ईस्ट। लुक ईस्ट मतलब ईस्ट में देखो, ठीक है, लुक ईस्ट का मतलब होता है ईस्ट में देखो। और यार ईस्ट में भी तो देख लो, बहुत सारी कंट्रीज है ट्रेड करने के लिए। हम सिर्फ वेस्टर्न कंट्रीज की बात करते हैं, यूरोपियन कंट्रीज, अमेरिका जैसे कंट्रीज की बात करते हैं, लेकिन ईस्ट में भी बहुत सारी कंट्रीज है जिसके साथ बहुत ही अच्छा रिलेशनशिप बना सकते हैं। और 2014 के बाद बहुत सारी ऐसी पॉलिसीज जो है बनाई गई थी और आज जो है वो पॉलिसी को हम लोग यहाँ पे एक्ट ईस्ट पॉलिसी के नाम से जाना जाता है, ईस्ट पॉलिसी, ठीक है। बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ हम डील करते हैं ना, तो इसके लिए ईस्ट पॉलिसी के नाम से बहुत सारे ट्रेड्स एंड बहुत सारे व्यापार वाली चीज़ें जो है इंडिया और उन कंट्रीज़ के गवर्नमेंट के बीच में होती है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ भी आपको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं हमारे इस चैप्टर की आखिरी टॉपिक की, जिसका नाम है दोस्तों इंडिया और वेस्ट एशिया। यानी एशिया की तो हमने बात की थी ऑलरेडी। एशिया में बहुत सारे कंट्रीज जैसे पाकिस्तान, चाइना, रशिया, ठीक है, उसके बारे में तो बात की थी। लेकिन ये जो एशिया का जो वेस्ट में कंट्रीज है, आप जानते हो कि हमारा जो India है उसके जस्ट वेस्ट की बात करें, यानी पाकिस्तान के और ऊपर जाओगे तो अफगानिस्तान के और थोड़ा ये साइड में आप जाओगे तो आपको बहुत सारे वेस्ट कंट्रीज मिलेगी, लेकिन वो एक्चुअल में वेस्ट एशियन कंट्रीज है, नॉट वेस्टर्न कंट्रीज है। वेस्टर्न कंट्रीज में यूरोप वगैरह आ जाता है, लेकिन ये वेस्ट एशियन कंट्रीज में हम लोग बात करते हैं मिडल ईस्ट की, और मिडल ईस्ट में कंट्री आ जाते हैं जैसे कि आपका दुबई, दुबई यूएई का पार्ट है, ठीक है, तो दुबई, यूएई, इस प्रकार के जो कंट्रीज हैं वहाँ पे अगर हम बात करें, जैसे कि बहरीन हो गया, कुवैत जैसे कंट्रीज हो गई, ठीक है ना, और फिर आपके सऊदी अरेबिया हो गया, ठीक है, तो इस प्रकार से ईरान, इराक, तो इस प्रकार से जो कंट्रीज है इनको वेस्ट एशियन एक तरीके से उसमें डाला हुआ है, कैटेगरी में डाला हुआ है, ठीक है ना। थोड़ा सा नाम मैं लिखना पसंद करूंगा यहाँ पे, that is Iran, Iraq, Kuwait, ठीक है ना, जॉर्डन, ठीक है, और भी अगर हम बात करें, ठीक है, इसके अलावा यूएई, ठीक है, सऊदी अरेबिया, ठीक है, तो ऐसे कई सारे कंट्रीज हैं एक्सेट्रा, आप मान लो ऐसे कई सारे कंट्रीज हैं जो वेस्ट एशिया में मानते हैं हम लोग, जो कि मिडल ईस्ट का एक पार्ट है, समझ लो बीच में है, गल्फ कंट्रीज जिसको हम लोग बोलते हैं। तो हमारा India का उनके साथ रिलेशनशिप काफ़ी अच्छा है, क्योंकि हमारा एक India ऐसा देश है जो ऐसे कई सारे कंट्रीज जैसे इराक, ईरान, कुवैत जैसे सऊदी अरेबिया जैसे कंट्रीज से क्या इंपोर्ट करता है, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है इंपोर्ट करता है जिसको बोलते हैं हम लोग फ्यूल, तेल मंगाता है। कौन सा तेल? पेट्रोल डीजल वाला जो तेल होता है वो हम लोग क्या करते हैं, एक तरीके से इंपोर्ट करते हैं, ऑयल को इंपोर्ट करते हैं, और ये बहुत ज़्यादा जरूरी चीज़ है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये जो एशियन कंट्रीज है ये एक प्राइमरी सप्लायर्स है, एक प्राइमरी सप्लाई किस चीज़ के, खासकर मिनरल ऑयल और नेचुरल गैस के, क्योंकि ये जो गल्फ कंट्रीज इनका नाम इसीलिए पड़ा है क्योंकि ऐसी कंट्रीज के पास बहुत सारे डिपॉजिटरीज है मिनरल ऑयल के और साथ में नेचुरल गैस के, जो हम लोग यूज़ करते हैं, जो हम लोग फॉसिल फ्यूल यूज़ करते हैं, फॉसिल फ्यूल को कन्वर्ट करके फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन किया जाता है, तब जाके petrol, diesel, kerosene, wax, paraffin जैसे बहुत सारी चीज़ें बनती है उस फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से, क्रूड ऑयल से, फॉसिल फ्यूल से। उसी प्रकार नेचुरल गैस जो C N G, P N G की हम बात करते हैं, वो सब कहीं ना कहीं बनता है और बन के आता है, हम इंपोर्ट करते हैं, तो इन्हीं देश से इंपोर्ट किया जाता है। और ना सिर्फ India, ऐसे दुनिया में जितने भी बड़े-बड़े कंट्रीज है उनके पास कोई ऑयल डिपॉजिटरी नहीं है, वो भी अमेरिका जैसे कंट्रीज भी इन्हीं देशों से मंगाता है तेल। इसीलिए शायद ये कंट्रीज बहुत ज़्यादा रिच है, बहुत ज़्यादा पैसे हैं इनके पास, खासकर सऊदी अरेबिया जैसे कंट्रीज, ठीक है, उनके पास ऑयल की खदानें हैं पूरी पूरी, ठीक है ना, भरा हुआ है समझ लो, बस खोदना है और निकालना है। तो इस प्रकार से कई सारी चीज़ें। फिर जैसे एक और कंट्री से इसराइल, तो इसराइल जो कंट्री है नॉर्मली बहुत ज़्यादा डेवलप माना जाता है, और खासकर India जो है इसराइल कंट्री से बहुत सारी agricultural and defence related equipments को मंगवाता है। जैसे आप जानते हो इसराइल के साथ हमारे दोस्ती बहुत अच्छी है, और इसराइल के जो लीडर्स हैं, जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, उनके साथ भी संबंध काफ़ी अच्छे हैं, और एक तरीके से हम जब भी डिफेंस वाले डील करने जाते हैं तो इसराइल से ज़रूर हमारी बातचीत होती है। इस प्रकार से कहीं ना कहीं चीज़ें होती है, और कहीं बहुत सारे ऐसे इंडियंस भी जो है इसराइल में बहुत सारे लोग जॉब के लिए या फिर बिजनेस के लिए बहुत सारे लोग वहाँ पे जाते हैं, अपना करियर वहाँ पे सेटल कर लेते हैं और वहाँ पे परमानेंटली बस जाते हैं, ठीक है। बट ये जो मेन पॉलिसी है India का, अगर हम बात करें, India का जो मेन मकसद यही है ताकि हर कंट्रीज़ के साथ एक अच्छा रिलेशनशिप मेंटेन हो पाए, और तभी रिलेशनशिप मेंटेन अगर होता है तब जाके क्या हो जाएगा, हमारा एक संबंध जो है बेटर हो जाएगा, ट्रेड बढ़ेगा, व्यापार बढ़ेगा, और व्यापार बढ़ेगा तभी तो इकोनॉमी बढ़ेगा और लोगों के पास पैसा आएगा, पर कैपिटा इनकम बढ़ेगा, जीडीपी बढ़ेगा।
तो इस प्रकार से कई सारी चीज़ों के ऊपर, मुद्दे के ऊपर डिस्कस की जाती है अलग अलग कंट्रीज के बीच में, तब जाके उनके बीच में कोई भी चीज़ें पॉसिबल होता हुआ नजर आ रहा है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो इसी के साथ दोस्तों हमारा जितने भी टॉपिक्स थे इस चैप्टर के अंदर, खासकर आज के इस लेक्चर के अंदर जो हमने इंडिया और अफ्रीकन कंट्रीज के बारे में डिस्कस किया, चाहे वो इंडिया और जो पैसिफिक ओशन वाली जो कंट्रीज है, ठीक है ना, जैसे हमने बात किया न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया वगैरह, ठीक है ना, उनके साथ हमने डिस्कस कर लिया कि क्या रिलेशन था इंडिया और साउथ ईस्ट एशिया, जैसे कि वियतनाम हो गया, ठीक है ना, म्यांमार जैसी कंट्रीज, मलेशिया, सिंगापुर जैसी कंट्रीज, उनके साथ कैसे रिलेशन थी, और खासकर वेस्ट एशिया यानी गल्फ कंट्रीज जो है इनके साथ कैसे रिलेशन थी, ये सभी चीज़ हमने डिस्कस कर लिया है। तो इसी के साथ दोस्तों हमारा ये जो चैप्टर है जिसका नाम है India and other countries, ये हो गया टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट, और हमारा आज का वीडियो भी इसी के साथ दोस्तों होता है समाप्त। ठीक है दोस्तों, तो जल्द आपके लिए ऐसे ही और भी चैप्टर्स हम लेकर आएंगे, जो भी हमारा बचा कुचा सिलेबस है वो भी हम लोग कंप्लीट करेंगे। आप लोग बस बने रहना हमारे साथ और प्यार देखना, ठीक है ना दोस्तों, तो प्यार देते रहना और हम आज का वीडियो समाप्त करेंगे। तो प्लीज हमें कमेंट करके बताना कि ये वीडियो एंड ये चैप्टर आपको कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन जरूर से कॉमेंट करके बताना। और वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, यूजफुल लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर जरूर से कर देना, अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर करो, बताओ कितनी अच्छी तरीके से, बेहतरीन तरीके से सर ने समझाया, तो कंसेप्ट आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा, तो प्लीज शेयर कर देना। एंड साथ ही में अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.